साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधु न भूखा जाए। और अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। जीवन के दोनों दृश्य किसी न किसी मोड़ पर अक्सर टकरा जाते हैं। नीति और रीति की सीख चाहे मुहावरे के जरिए मिले या किसी कथा कहानी की बदौलत, जरूरत इनका इशारा समझने की है। जीवन के उतार चढ़ाव कभी-कभी हमारे हठ या जिद का परिणाम भी होते हैं। कुछ ऐसी ही भावभूमि है lok kathaa बन कुंवर की। बुंदेली कथा सागर में से एक नई कहानी लेकर mann ke mausam में आज मेहमान शामिल हो रही हैं विदुषी Dr usha saxena. नमस्कार उषा जी, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार नीलम जी, बहुत बहुत धन्यवाद बुलाने के लिए।
जी, तो उषा जी फिर शुरू करते हैं bundeli lok kathaa बन कुंवर।
अच्छा। बेतवा नदी के किनारे बसा हुआ छोटा सा राज्य था। वहां का राजा बड़ा ही पराक्रमी था। महारानी पतिव्रता तथा धर्मपरायणा थी।
जी।
एक दिन एक पक्षी की बोली सुनकर दोनों में बहस होने लगी।
अच्छा।
हाँ, राजा का कहना था कि यह हंस की बोली है और रानी को विश्वास था कि कौवे की बोली है।
हाँ। वाह!
तर्क वितर्क इस सीमा तक बढ़ा कि राजा ने रानी से कहा, महारानी जी, प्रतिहारी से कहिए बाहर जाके देखे कौन सा पक्षी बोल रहा है।
जी।
राजा ने ये शर्त रखी कि यदि हंस होगा तो आपको पंद्रह वर्ष का निर्वासन का दंड मिलेगा।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि राजा कह रहे थे हंस बोल रहा है, और यदि कौवा हुआ तो मैं पंद्रह वर्ष का निर्वासन दंड भोगूंगा।
हम्म। हम्म। फिर क्या हुआ?
अब अब रानी मनी मन भयभीत हो गई। वे जानती थे कि सरोवर के हंस इस ओर नहीं आते।
हम्म। जी।
शर्त के अनुसार राजा को पराजित होना पड़ेगा।
हम्म।
उन्होंने मन ही मन कुछ निश्चय किया।
जी।
उन्होंने प्रतिहारी से जाकर कहा, प्रतिहारी, तुम उपवन में जाकर देखो कौन सा पक्षी बोल रहा है, मगर महाराज से आकर यही कहना कि सरोवर का हंस बोल रहा है।
अच्छा, जी।
हाँ, प्रतिहारी ने कुछ समय बाद राजा के सामने आकर रानी की बात दोहरा दी।
हम्म।
वै- वैसे उसने भी देखा था कि बाहर वृक्ष पर एक कौवा बैठा हुआ अपनी बेसुरी आवाज में बोल रहा था।
<laughs>
<laughs>
हाँ, लेकिन महारानी ने जैसा कहा उसको तो वैसे ही करना था।
तो करना ही था भाई, उसकी आज्ञा। रानी राजमहल छोड़कर चल दी।
चलते चलते घनघोर जंगल में पहुँची।
अरे!
कहाँ राजमहल के वैभव और कहाँ जंगल का ककरीला पथरीला रास्ता, वे बहुत थक गई थी।
हुँ। हुँ। जी।
सहसा ही उन्हें एक मंदिर दिखाई दिया।
अच्छा।
हाँ मंदिर में पहुंचकर उन्होंने देखा कि देवता के सामने नैवेद्य रखा है, दीपक जल रहा है, कोई व्यक्ति वहाँ नहीं है।
हुँ। हुँ।
उन्होंने मंदिर के कपाट बंद किए और सो गई।
अच्छा।
हाँ, कुछ देर बाद मंदिर के पुजारी जी लौटे।
हुँ।
उन्होंने कपाट बंद देखे तो द्वार खटखटाया। महारानी ने द्वार खोल दिए। उनकी वेशभूषा देखकर पुजारी जी समझ गए कि वे राजघराने की हैं और गर्भवती हैं।
अच्छा, गर्भवती भी थीं वो।
गर्भवती थी। सारी घटना जानकर उन्होंने उन्हें अपनी कुटिया में रहने की अनुमति दे दी।
हुँ।
महारानी दिन भर भगवान की सेवा करती, भजन कीर्तन करती और रात को कुटिया में सो जाती हैं।
जी।
समय बीतता गया, राजकुमार का जन्म हुआ, उसके मोहक छवि देखकर पुजारी जी मुग्ध हो गए।
हुँ। वाह! हुँ।
बहुत सुंदर था। पुजारी जी ने उसका नाम बन कुंवर रख दिया।
हुँ, कुँवर जी जो वन में पैदा हुए।
वन में पैदा हुए थे तो बन कुंवर नाम रख दिया उनका।
हुँ।
धीरे धीरे राजकुमार बड़ा हो गया। पुजारी जी उसे विधिवत शिक्षा देने लगे।
अच्छा।
कुछ ही वर्षों में कुंवर शस्त्र और शास्त्र विद्या में पारंगत हो गया।
हुँ।
वीरता का गुण उसे विरासत में मिला था। समय बीता, राजकुमार अब किशोर हो गया था।
हुँ।
वो बड़ा साहसी था, निर्भीक हो दूर दूर तक घूमता था।
हुँ।
एक दिन कुंवर घूमते घूमते बहुत दूर निकल गया। उसे प्यास लगाई थी।
हुँ।
उसने देखा थोड़ी दूर पर एक कुआँ है।
अच्छा।
हाँ, कुएँ की जगत पर चार औरतें बैठी चौपड़ खेल रही थीं।
<laughs>
मैं बहुत प्यासा हूँ, क्या आप मुझे पानी पिला सकेंगे?
हुँ।
कुंवर ने विनम्रता से कहा।
हुँ।
हाँ हाँ, क्यों नहीं। उन औरतों ने उसे पास बुलाया और कुएँ में ढकेल दिया।
अरे!
हाँ, छल कपट की उसके साथ।
हुँ।
कुंवर रंच मात्र भी नहीं घबराया। सहसा ही उसकी दृष्टि कुएँ में बने एक द्वार पर पड़ी।
हुँ। कुएँ में द्वार?
हाँ, द्वार फाटक था एक बड़ा सा। वह अपनी उत्सुकता न रोक सका।
हुँ। हुँ।
वो द्वार खोलकर अंदर चला गया।
हुँ।
अंदर एक विशाल महल था।
वाह, वाह!
हाँ, कुएँ के अंदर, जिसकी सुंदरता को देखकर वो ठगा से रह गया।
हुँ।
कुएँ में महल।
हुँ। वो अं अंदर चलते चले गए।
वह चलते चले गए, चलते चले गए।
हुँ।
उसने क्या देखा, झूले पर एक अत्यंत सुंदर परी जैसी कन्या बैठी है।
वाह, वाह!
उस कन्या ने जब कुंवर को देखा तो आश्चर्य से भर उठी, बोली, कौन हो तुम, यहाँ तक कैसे आए?
हुँ। हुँ।
क्या तुम्हें भय नहीं लगता? जानते नहीं ये दैत्यराज का महल है।
दैत्यराज का महल है ये।
हाँ दैत्यराज का महल है, यहाँ से तुरंत चले जाओ।
हाँ। अच्छा।
अब राजकुमार तो डरता ही नहीं था, उसने कहा, इतने सारे प्रश्न पूछने वाली आप कौन हैं?
हुँ। <laughs>
अपना परिचय तो दीजिए।
हुँ।
अब रही भय की बात तो संसार में मुझे किसी से भय नहीं लगता।
हुँ।
कुंवर ने निर्भीकता से कहा।
हुँ।
उस कन्या ने कहा, मैं मैं दैत्यराज की कन्या हूँ। अभी मेरे पिता आते ही होंगे। मैं तुमसे एक बार फिर कहती हूँ, यहाँ से चले जाओ, अन्यथा तुम्हें अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ेगा।
हुँ।
लड़की ने कहा।
जी। हुँ।
उसे तरस आ गया था राजकुमार पे।
हुँ।
बन कुंवर किसी भी मूल्य पर लौटने को तैयार न था।
हुँ।
थोड़ी देर में भयंकर गर्जना सुनाई दी।
हुँ।
दैत्य कन्या ने राजकुमार को भुनगा बनाकर दीवार पे चिपका दिया।
अच्छा, जादू जानती थी वो भी।
जादू जानती तो भुनगा बना दिया और दीवार पे चिपका दिया।
हुँ। हुँ।
दैत्य ने आते ही पूछा, बेटी, आज यहाँ मानुष गंध आ रही है।
हुँ।
क्या कोई हाँ क्या कोई मनुष्य यहाँ आया है?
हाँ। हाँ।
अरे पिताजी, आपके होते हुए भला किसमें इतना साहस है जो इस ओर आ सके?
हुँ।
आप निश्चिंत होकर भोजन कीजिए, दैत्य पुत्री ने कहा।
हुँ। सँभाल ली बात उसने।
हाँ मनी मन वो भी अनुरक्त हो गई थी उस कुंवर के ऊपर।
हुँ।
अब ये नित्य का नियम हो गया।
<laughs>
दैत्य के <laughs> जाते ही कुंवर अपने असली रूप में आ जाता और उसके आने से पहले दैत्य कन्या उसे भुनगा बनाकर चिपका देती है।
हुँ। हुँ, रोज़ का काम हो गया।
हाँ एक दिन बनकुंवर ने कहा, मैं तुमसे विवाह करके अपने बाबा और माँ के पास जाना चाहता हूँ, वे बहुत चिंतित होंगे मेरे लिए।
हुँ। हुँ।
सौभाग्यवश उसी दिन दैत्यराज ने पुत्री से कहा, बेटी, अब मैं तुम्हारा विवाह करना चाहता हूँ, पर मेरी एक इच्छा है।
हुँ। अच्छा।
हाँ वो क्या है पिताजी? मुझे जो कोई मल्ल युद्ध में पराजित कर देगा, मैं उसी के साथ तेरा विवाह करूँगा।
हुँ, हुँ।
दैत्यराज के जाने पर उसकी पुत्री ने कुंवर को इस शर्त के संबंध में बताया।
हुँ।
अब कुंवर तो बहादुर ठहरे, वे फ़ौरन ही मल्ल युद्ध के लिए तैयार हो गए।
हुँ। हुँ।
दैत्य और कुंवर में भयंकर युद्ध हुआ।
अच्छा।
हाँ कुंवर के सामने दैत्य की एक न चली, वो पराज हाँ वो हार गया, पराजित हो गया।
अच्छा। हुँ। हुँ।
उसने शर्त के अनुसार अपनी कन्या का विवाह कुंवर के साथ कर दिया।
चलिए, चलिए एक काम तो ये बहुत बड़ा हुआ।
<laughs> अथाह धन संपत्ति और पत्नी को लेकर कुंवर पुजारी जी
और माँ के पास आए।
सब लोग बड़े खुश हुए भाई। एक दिन कुंवर ने रानी से अपने पिता के बारे में पूछा।
हुँ। हुँ।
रानी ने सारी बातें उसे बताई।
हुँ।
कुंवर बोला, इसका मतलब पिताजी को बचाने के लिए आपने ये दंड भोगा।
जी, जी।
उसको बहुत बुरा लगा, इतने साल से जंगल में रह रही थी।
हुँ।
ठीक है, मैं आज ही राजमहल जाकर पिताजी को सारी बात बताकर आऊँगा।
जी।
लेकिन रानी ने मना कर दिया।
क्यों?
रानी ने, उसने कहा, कुछ ही समय तो बाकी है, अपने पिता को दुख पहुंचाकर क्या मिलेगा बेटा तुम्हें?
हुँ। हुँ।
उधर क्या हुआ? एक दिन राजा ने फिर वैसे ही पक्षी की आवाज़ सुनी।
हुँ।
उन्होंने प्रतिहारी को बुलाकर कहा, देख कर आओ, बाग में कौन सा पक्षी बोल रहा है?
हुँ।
प्रतिहारी ने वापस आकर बताया तो राजा को बहुत आश्चर्य हुआ।
हुँ।
उन्होंने उसे याद दिलाया कि बहुत वर्ष पहले तो उसने ऐसी आवाज़ को हंस की आवाज़ बताया था।
हुँ।
फिर आज उस आवाज़ को कौवे की आवाज़ क्यों कह रहा है, है।
चलो, चलो। हुँ।
प्रतिहारी को महारानी की बात याद आ गई।
हुँ।
उन्होंने राजा को बताया कि महारानी जी ने उसे सच्ची बात बताने के लिए मना कर दिया था कि सच बता बात मत बताना राजा को, नहीं तो राजा को दंड भोगना पड़ता।
हुँ। जी।
अब राजा को अपनी गलती समझ में आई।
हुँ।
वे तुरंत ही जंगल की ओर चल दिए।
चलिए, बड़े देर में समझ में आई।
बहुत देर है। वहाँ महारानी ने राजकुमार और पुजारी जी से राजा का परिचय कराया।
हुँ।
पुत्र को देखकर राजा की आँखों से आँसू बहने लगे।
हुँ।
बहु रानी ने आकर राजा के चरण स्पर्श किए।
जी।
रानी और राजकुमार की अच्छी तरह देखभाल करने के लिए राजा जी ने पुजारी जी को बहुत धन्यवाद दिया।
हुँ।
राजा ने पुजारी जी को धन्यवाद दिया। वे सबको लेकर अपने राज्य वापस लौट आए।
हुँ।
राज्य में खुशहाली छा गई, सब आनंद पूर्वक रहने लगे।
जी, बहुत उषा जी बहुत बड़ी कीमत चुकाई महारानी और बनकुँवर ने इस सु सुखद समापन के लिए।
हाँ। हाँ।
पतिव्रता का त्याग अपनी जगह है, लेकिन राजा को कितना समय लग गया ये समझने में कि एक छोटी-सी ज़िद की बलि चढ़ गया उनका हँसता-खेलता परिवार।
हाँ। बताओ। हाँ बताओ, पंद्रह पंद्रह सोलह साल बाहर रही बेचारी रानी, अपने गर्भवती थी तब उन्होंने उसको जाने दिया।
जी। हुँ। जी, सीख तो यही हुई कि हार-जीत के खेल को खेल की तरह ही लेना चाहिए, उसे प्रतिष्ठा का प्रश्न नहीं बनाना चाहिए।
हाँ।
तो राजा ने उसे अपनी प्रतिष्ठा बना ली कि वो जो कह रहे हैं वही सही है।
जी, जी।
अच्छा रानी क्या करती, वो पति परायणा थी, तो उसे विवश होकर के झूठ बोल के जाना पड़ा, नहीं तो राजा को कैसे देखती कि वो दंड भोग रहे हैं।
हुँ।
तो रानी ने बहुत कष्ट उठाया।
हुँ। जी, जी।
हाँ।
अच्छा उषा जी, इस पूरी कहानी में कुआँ, दैत्य का महल और बन कुँवर की जो दिलेरी है, इन सब के बहुत रोचक प्रसंग आपकी इस कहानी में बन पड़े हैं। तो बहुत बढ़िया कहानी रही है, बहुत धन्यवाद और mann ke mausam में शामिल होने के लिए बहुत आभार।
अच्छा अच्छा। आपको आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे इतना समय दिया और mann ke mausam में बुलाया।
नमस्कार।
नमस्कार।
नमस्कार।